आधुनिक युग में हर कोई तनाव से स्ट्रेस से घिरा रहता है और इस वजह से आसपास में लोगों के बीच कलह होता है और आपस में लड़ाई झगड़े होते हैं। न मात्र बड़े बल्कि छोटे बच्चे भी इसी चीज का शिकार हो रहे हैं और इसी वजह से दिन ब दिन बीमारियां बढ़ती जा रही है। ऐसे में ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें अपनाकर आप जीवन में खुशियां ला सकते हैं और बीमारियों व स्ट्रेस से छुटकारा पा सकते हैं। तुलसी पर जल चढ़ाएं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार तुलसी के पौधे में जल चढ़ाने और दीपक जलाने के उपाय के बारे में बताया गया है। तुलसी को हिंदू धर्म में पवित्र माना जाता है और इसे आध्यात्मिकता और मानसिक शांति का प्रतीक माना जाता है। ये तनाव को कम करने और आत्मा को शुद्ध करने में मददगार हो सकता है। कहा जाता है कि रोजाना तुलसी पर जल चढ़ाने से राहु का प्रभाव कम होता है और सूर्य देव की कृपा बरसती है। यही नहीं, पॉजिटिव एनर्जी भी बनी रहेगी। शिवलिंग पर अभिषेक करें। शिवलिंग पूजा और मंत्र जाप हिंदू धर्म में आध्यात्मिकता और मानसिक शांति के लिए महत्वपूर्ण रूप से माने जाते हैं। शिवलिंग पर जल चढ़ाने से भक्ति और आध्यात्मिकता की भावना मजबूत होती है और यह आपके मानसिक स्वास्थ्य को सुधारने में मदद कर सकता है। ओम नमः शिवाय का जाप करने से आप अपने मन को शांत कर सकते हैं और तनाव को कम करने में मददगार हो सकता है। मोती रत्न को धारण करें। चंद्रमा ग्रह को हिंदू ज्योतिष में मानसिक स्वास्थ्य और भावनाओं के साथ जोड़ा जाता है और इसका प्रभाव किसी व्यक्ति के जीवन पर पड़ सकता है। मोती रत्न का धारण करने से भी चंद्रमा के अशुभ प्रभाव को कम करने में मदद हो सकती है। मोती को चंद्रमा के रत्न के रूप में माना जाता है और इसे धारण करने से मानसिक शांति और स्थिरता प्राप्त हो सकती है। चांदी के गिलास में पानी पीने से भी चंद्रमा के प्रभाव को कम किया जा सकता है। चांदी को चंद्रमा के धातु रूप में माना जाता है और इसका संबंध भावनाओं और मानसिक स्वास्थ्य से होता है।